नमस्कार, आप देख रहे हैं चंचल धमाल न्यूज। अभी हम भागलपुर के उप श्रमायुक्त भवन में हैं और यहाँ पे हमारे सामने केंद्रीय अध्यक्ष महोदय जी हैं और ये मजदूर को मजदूर को सही आय दिलाने के लिए और उनके बैठक में यहाँ पे मौजूद हैं और इनके अधिकारी सब सारे मौजूद हैं। तो इनसे हम पूछते हैं कि आखिर मजदूर का जो अपना हक होता है, जो हमारे देश में मजदूर को प्रचालित किया जाता है और मजदूर को जो कठिनाई होती है, उनके बारे में ये लोग क्या कर रहे हैं और कैसे मजदूर को सही न्याय दिलाने का प्रयास कर रहे हैं। तो नमस्कार सर।
जी जी धन्यवाद आपके चैनल को आपको।
आ, सबसे पहले तो चंचल धमाल न्यूज़ में फिर से दूसरे बार आपका अभिनंदन है।
शुक्रिया। अभी जो आप देख रहे हैं, हम लोग भागलपुर में उप श्रमायुक्त भागलपुर के कार्यालय में भारत मजदूर कल्याण संघ के तमाम पदाधिकारियों के साथ यहाँ पर आए थे।
जी।
चूँकि अधिकांश लोग हमारे Banka जिला से संबंधित हैं, विभिन्न प्रखंडों में काम कर रहे हैं। वहाँ पर बिहार सरकार के द्वारा जो मजदूरों को योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए था, वह किसी कारण से नहीं हो पा रहा है। तो हमने उप श्रमायुक्त महोदय को हमने बोला था कि समय दीजिए, आखिर क्या कठिनाई है, आपके अधिकारी जो फॉर्म को रिजेक्ट करते हैं या लाभ नहीं दे पाते हैं। तभी लेबर सुप्रिंटेंडेंट, एलईओ और स्वयं डीएलसी साहब मौजूद थे हम लोगों के संघ के पदाधिकारी के साथ। कई तरह की बातें हुई, या तो हमारे जो श्रमिक साथी हैं, संगठन के लोग हैं, उनके द्वारा सही ढंग से फॉर्म नहीं भरना या एलईओ के द्वारा नज़रअंदाज कर कर के उस फाइल को पेंडिंग कर देना, कई तरह की खामियां सामने आई। इसको लेकर के तेरह अप्रैल को भारत मजदूर कल्याण संघ के बैनर तले हम लोग Banka में एक कार्यक्रम करेंगे, जिसमें हमारे संगठन के सब पदाधिकारी रहेंगे और स्वयं हमारे डीएलसी साहब, एलएस साहब, एलईओ साहब सब लोग रहेंगे और वो जानकारी देंगे कि कैसे फॉर्म भरा जाता है, किन किन योजनाओं का लाभ हम श्रमिकों को देंगे।
जी।
उन तरह का यह तेरह अप्रैल का डेट निर्धारित किया गया है। अपने हम तमाम संगठन के सहयोगियों के साथ तेरह तारीख को Banka में पहुंचेंगे और हमारे पदाधिकारी भी वहां पर रहेंगे। और हमें लगता है कि उस ट्रेनिंग के बाद जो मजदूरों को लाभ मिलने में कहीं न कहीं कठिनाई हो रही थी या जो गति धीमा पड़ गया था, वह भी गति बढ़ेगा, सही ढंग से मजदूरों को लाभ मिलेगा और विभाग का भी नाम ऊंचा उठेगा। यही आज हम लोगों ने मंत्रणा करके अभी फैसला लिया है।
जी।
तो चलिए, यहाँ पे कुछ अधिकारी लोग हैं जो कि सर का मदद कर रहे हैं इस योजना में काम करने में। तो सर, आपका नाम क्या हुआ?
जी, मेरा नाम गौतम कुमार शर्मा हुआ, केंद्रीय उपाध्यक्ष है भारत मजदूर कल्याण संघ से।
जी, तो कैसे आप इसमें काम कर रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं?
इसमें काम है कि मजदूर को हर समय पे सही चीज़ का लाभ मिल सके, जो कि नहीं मिल पा रहा है।
जी।
और हम लोग ये रखे हुए हैं कि हर मजदूर को लाभ उसको उचित समय पे मिलना चाहिए, बस यही हमारी कहना है।
सर, अभी जो मजदूर है, मजदूर को अपना अधिकार के बारे में पता है,
है, बहुत मजदूर को अधिकार के बारे में पता है, बहुत को मालूम नहीं है। चूँकि अगर जाग हाँ जागरूकता कर रहे हैं और इसीलिए हम लोगों का श्रमिक संगठन बना है।
जिसको आप लोग जागरूक करने का प्रयास कर रहे हैं। जी।
भारत मजदूर कल्याण संघ नाम से भी स्पष्ट है कि जो अपने इस देश में रहने वाले मजदूर हैं उनके कल्याण के हित हित में ही हम लोगों का संगठन है।
हम्म।
और एक एक जो आप नौजवान देख रहे हैं कि कैसे मजदूरों को सरकारी योजनाओं का लाभ मिले, जो मजदूर नहीं जानता है उनको जानकारी दिया जाए, जागरूक किया जाए, उसी संदर्भ में हमारे एक एक संघ के पदाधिकारी संकल्पित हैं।
हम्म। हम्म।
और तेरह अप्रैल को आपको भी हम आमंत्रित कर रहे हैं कि आइए, आपके चैनल से भी हमारे मजदूर साथियों को बहुत सारा योजनाओं का लाभ मिलेगा और इस कार्य में आपका भी बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लेना हम श्रमिक संगठन के लोगों के लिए गौरव की बात होगी।
मजदूर को कौन कौन सा अधिकार मिलना चाहिए?
देखिए, पहले तो मेरा नाम रामप्रीत शर्मा हुआ।
जी।
हम भारत मजदूर कल्याण संघ के केंद्रीय सच महामंत्री हैं।
जी।
मेरा देखिए, सबसे बड़ा बात है कि योजना जो भी चल रहा है सरकार का, वह धरातल पर उतर नहीं रहा है। उसमें मुख्य बिंदु जो है कि एलियो एलियो के जो भी जो संज्ञान में है कि नहीं एक त्रुटि हो रहा है आपका मजदूर के प्रति, वह भी उस तेरह तारीख को वह सुधारने का काम करेंगे, जो भी गलती हो रहा है। लेकिन मजदूर को जो भी योजना का लाभ मिलना चाहिए उचित में नहीं मिल रहा है, ये भी हमें खेद है।
मैडम का एक मिनट ले लीजिए।
चलिए, हमारे साथ एक मैडम है, इनसे भी बात करते हैं। मैडम, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम संगीता शर्मा हुआ सर।
आ, आप किस क्षेत्र से हैं?
हम बांका जिला से फुलझोर प्रखंड से बांका जिला स्तर पर काम कर रहे हैं जिलाध्यक्ष में।
जी। मजदूर को कौन कौन सा लाभ मिलना चाहिए और क्या मजदूर इससे वाकिफ है कि हमें क्या क्या अधिकार दिया गया है?
नहीं, अभी तो बहुत को जानकारी नहीं है कि क्या क्या अधिकार है मजदूर का, लेकिन हम लोग जागरूकता फैला रहे हैं, जिसके कारण हम
हम्म। हम्म। अच्छा, मजदूर को अपने अधिकार के बारे में कैसे जागरूक कर रहे हैं?
जागरूक कर रहे हैं घर घर जा कर के उसको अभियान सर लोग के माध्यम से हम जागरूक कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक होगा, जो लाभ दिलाने का होगा, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि उसको प्रॉपर लाभ लाभ मिल सके।
जी बिल्कुल।
तो बता दें कि अभी अगर इतिहास के पन्ने को उल्टा करके आप देखते हैं तो सबसे ज़्यादा अगर आ, किसी को कठिनाई होती है तो वो मजदूर है, उनको अपना अधिकार नहीं मिल पाता है, सही उनको आय नहीं मिल पाती है, सही काम नहीं मिल पाता है। और कुछ श्रमिक लोग ऐसे भी हैं जो कि अपने अधिकार के बारे में वाकिफ़ भी नहीं है, उनको अपना क्या अधिकार है, हमें सरकार के तरफ से क्या अधिकार दिया गया है वो भी पता नहीं है। जिनको जागरूक करने के लिए हमारे सर और इनके पीछे जितने भी अधिकारी हैं सब ईमानदारी पूर्वक मेहनत कर रहे हैं मज़दूरों को जागरूक करने का, मज़दूरों को अपना सही अधिकार दिलाने का। तो ऐसे ही इनके साथ मिल करके हम लोग भी साथ इनका सहयोग करें और जितने भी भारतवासी लोग हैं मजदूर का साथ दें और मजदूर भी अपने अधिकार के बारे में जागरूक हो, जागरूक हो करके अपने अधिकार को लेने का प्रयास करें। जय हिंद, जय भारत।